नमस्कार, आज अपन बात करेंगे भरत पारेक के बारे भरत पारेक आज अच्छे अच्छे लोगों के लिए एक मोटिवेस्टन स्पीकर बन गए है अपने जीवन में सुन्य से सुरुवात की और आज सिखर पर पोचे है भरत पारेक एक LIC एजेंट के रूप में जाने जाते हैं भरत पारेक के जिंगी बहुती संगर्षों में गुजरी शुरुवाती दूर में लेकिन उन्होंने अपनी हिम्माद, अपने देरिये और अपने जनून से वह सब कुछ पाया जो वो पारना चाहते थे एक, इंशुरैंस पोलिसी बेचना आप जानते होकी कितना तर्द काहाम है इंशुरैंस पोलिसी बेचन वो तरत काहाम माना जाता है लेकिन इन्होंने अपने एक आइडे से ऐसा दमाल मचाया इंशुरैंस सेक्टर में कि आज LIC के पूरे इंडिया में नमबर वन एजेंट है भरत परेख आज अपन जानेंगे कि भरत परेख कैसे LIC में नमबर वन एजेंट बने और कैसे ये लोगों के लिए प्रेहना है देखी बरत परेख 200 वर्क फूट मकान में रहते थे शुरुवाती जीवन बतरों में इन के पिता एक वर्कर थे एक मिल में काम करते थे इनकी मा एक ग्रहनी थी यह अपने भाई बेनों के साथ में पर अगरबस्ति पेक करते थे इनकी आपदे जरूर पूरी नहीं होती थी तो यह जब वे बच्पन में थे तब यह अपने गर खड़ चलने के लिए अपने भाई बेनों को साथ में अगरयब्पती पेक करते थे ओर बंजार में बेशते थे देखिए इनके संग्र्द के दिन देखिया अफ्छारा साल के उमरJackike उम्म्र में इंसरेंस बेचना शुरू किया इन्होंने अपने पड़ी और काम दोनों साथ में रखा सुबह को लेट जाते हैं शाम को इंशर्णोंस पॉलिसी बेचते साइकिल पर देखिया पहली पॉलेसी बेची उन्होंने सो रुपय कमेशन मिला कि जिवन किफ पललेसी बेची और सो रुपय का इनको कमेसन मिला फिर ये दिरे ओंपिर इंशर्णोंस सेक्टर में आगे बढ़ने लागे LIC के एजेंट के रूप में लेकिन इनको इंसुरेंस सेक्टर में कुछ साणखा खास सप्थलता नहीं मिली LIC में फिर इनको एक आइडिया इनके दिमाग में आया वो आइडिया क्या था देखे रो वहाँ आइडिया इनको बारत का नमबर वन LIC एजेंट बना दिया किसी की भी डेथ होती यह वहाँ समसान में जाते ही जो डेथ वाला परिवार होता था उन परिवार से मिलते हैं और अपना विजिटिंग कार्ड उनको देखे आ जाते हैं वह कहते थे कि आपके पास में क्यों एलाइसी पोलिसी हो तो मुझे बताना मैं आपका क्लेम सेटलमेंट करूंगा और मैं आपको पैसे दिलवाँगा फ्री में यह आइडिया उनका काम कर गया जब बारा दिन तिरा दिन गुजरते किसी परिवार की देथ होने के बाद में त संपर्क करता चाहिए उस फरिवार ने उनसे पोलिसी खरीदी या ना खरीदी उससे कोई मतलब नहीं इता वह उनसे पर करता और फिर बरत भाय उनके घर जाते और उनको पोलिसी का क्लेम दिलवाते और वो भी फ्री में तो जब दीरे दीरे कष्टमर का ऐसा विसवास इनक व्रदभाई है दे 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 अकबर में क्या करते है जहां कभी जहां कई भी देट होती वह आंगे घर पे चले जाते और विजिटिज जाड़ करते नहीं करते नेकि जो संपर्क करता उनको यह बेश्ट देते है और दे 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 आज यह N.I.C. कार्ड देते हैं और वहां से वापिस आते हैं कहते हैं कि तुम्हारा जो भी का कोई इंच्रेंज मीमा है पोलिसी है तो उनका किलेंगे को करवा किदेंगे असलोricht करेंगे फ्री ओफ सर्विस् यह सर्विस कश्टमर को पसंद आगी है और यह जब सर्विस कश्टमर को पसंद आती है प्मप्र deb is दो कोई सब्सक्राओं धर अगर करस्ति में पसंदार आगई ना तो आप रात व रात चमक जाओ हो गया और यही बरत भाई के साथ नहोंगा है भरत भाई ने बत्तिस पॉइंट चार करोड का बिजनिस या लैसी में बत्तिस पॉइंट चार करोड डॉलर अगर अपन को इसको इंडियन रुपीज में देखे तो चोईस अरब तीस करोड यू कैं बिलिव इट नहीं आप वि 32 वरकर हैं और 40,000 वातार को wynates को रहते हैं 40 मोझका रहते हैं क्या करते हैं इनको जन्मस दिन की बदाया दिते हैं किसी की साल्रिय की बदाया दिते हैं और इनको वन भाइंट डच में रहते हैं यूंड एक बार पोलिस होई कर दी अगर आपको इंस्योरंस सेक्टर में कुछ करना है ना इंस्योरंस सेक्टर में अगर पहचान बनानी है तो आपको एक बार भरत पारेक से सीखना चाहिए कैसे इन्होंने जिरो से शुरुवात कियो और आज टॉप लेवल पर पहुंचे हैं कि यह प्रीमियम जमा करने और क्ल जाने के जिरूत नहीं है और क्लेम से अगर आपके परिवान में टेथ हो गए उसका क्लेम अगर पास करवाना है तो रात दिन दोड के यह लाइसी ओपिस जाते है जो भी करना इसे फॉर्मिल्टी पूरी करने यह करते हैं आपको कुछ नहीं करने तो इतनी सारी प्री कर्ष lucumar के मिले हैं तो पिर क्या चाहिए फिर तो भरत पारे को टोप पर पोच नहीं है बारे के सपर देगए आ सो को सो रूपए से शुरूएर और आज 4 क्रोड इंपोर्टन बात बत देए आप मिस्या सो रूपैं कमाएं उस ॅर आज 4 करोर रुपए मन्तनी कमारे है, कहते हैं इनकी सेलिरे LIC के CEO से भी ज़्यादा है, LIC के CEO जो LIC का सबसे Top Manager LIC का CEO होता है, उसकी सेलिरे कहते हैं कि 2 श्शे 3 करोर के बीच में है, सेलिरी और अदर एलावम्स मिलके वे बत्ते बत्ते मिला कर तीन करोड़ तक की सेलरी हैं लेकिन भरत पारेक तक्रिमन चार करोड़ रूपए का कमिशन पर मंत उठा रहे हैं अब आप विश्वास करते हैं जो सूर रूपए से इस्टाठ या उस आज मिने और आज चार करोड़ तक पहुचा है अपना मेहनत ज जोस जुनून के दम पर आज बड़ी-बड़ी युनिवर्शिटे और विदेसों में बरत पारेक को बुलाया जाता है मोटीवेशन इस पीक के लिए इनको अच्छे-चे कोलेज में इनको बाशन देने के लिए बुलाया जाता है कि आप भी लोगों को मोटिवेट करो तो यह इस्टोरी आपके सामने कोई सामनी इस्टोरी नहीं है एक इनसान जीरो से उठा और टोप पर पूछा अपनी मेनत जोस और जुनून के दम पर तो अगर आप भी कुछ करना चाते हो ना तो भरत पारेक से सीख सकते हो कि कैसे आप मेनत और हाँ आपको मेनत के साथ में कुछ इनोवेटिव आइडिया अगर आप दिमाग में लगा होगे ना तो आप ज़दी सक्सेस होर सकते हों